कि अपक्रूल में कि अपम से हैं एक वीडियो आज भी अपना वाग्सriters नायन है इसमें जो भी कोसन्रें से वह सबके सब क्या हैं हमारे 1968 को topics करें level करेंगे और इसके भी हम लोगों ने सारे वक्सिट को सॉल्व कर लिया है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिएगा तो चलिए हम आप यह स्टार्ट कर ले और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्रेज इसको लाइक कीजिए और दूसरों के साथ सेर भी कीजि एट मार्बल्स क्या कहा गया है न कि गीता के पास तोटल कितना मार्बल है एट मार्बल से और वो क्या कर लिये सी गेव वन बाय फॉर औफ फॉर ओं वहर देती है उसको तो उंगर बरोधर को दे रही है अब क्या हागे दाखिए how many marbles did her anger brother get तो उसका anger brother उसका जो brother है उसको कितना marble मिलेगा how many marbles did her anger brother get कितना marble उसका भाई पाएगा ओके यह हमको find out करना है तो चलिए हम लेखेंगे आप देखिए तो total number of marbles means कितना marbles है हाँ गिता के पास तो 8 marble है total number of marbles 8 हम लोट करेंगे फिर हम लोग लेखेंगे कितना marbles वो anger brother को दे रही है तो number of marbles given to anger brother कितना दिया है तो 1 by 4 of total number of marbles जितना marbles है उसका 1 by 4 दे रही है तो कितना marbles है 8 marble ओके तो 1 by 4 of 8 अब इसको हम solve कर लेते हैं देखिए 1 by 4 of means हो रहा है मेरा multiplication ओके अब इसको हम solve करेंगे तो यह just multiplication है fractions का तो आप देखिए यहाँ पे 8 के नीचे हम 1 put कर सकते हैं तो 8 into 1 क्या होगे मेरा 8 और यह 4 into 1 क्या होगे मेरा 4 और फिर यह मेरा divide हो जाएगा 4 के table से 4 बन जा 4 4 तो जा 8 तो अपना क्या आ गया यहाँ पे हम लोग को मिल गया है 2 ओके तो अब हम आगे लिखेंगे sentence her brother gets two marbles कितना marbles आया अपना answer two marbles आ गया तो हम लिखेंगे last में her brother gets two marbles क्यों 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 क्य एक प्लम केक का जो वजन है वो कितना है 3 x 4 kg अब आगे है इफ मिस्टर रमेज 22 फाइब सच केक्स अगर मिस्टर रमेज रमेज खरिता है कितना केक्स खरिता है 5 such case इस तरह के 5 केक को खरिता है तो टोटल कितना केजी होगा जो वजन कितना होगा यह हम लोग को निकालना है weight of one plum cake means एक plum cake का कितना वोजन है यह हम लोग नॉट कर लेंगे तो 3 by 4 kg रमेज कितना cake खरिद रहा है तो रमेज 22 5 such cake मतलब 5 cake खरिद रहा है तो क्या लेखेंगे weight of 5 such cakes तो एक cake का वोजन है 3 by 4 kg और कितना खरिदा गया 5 तो 5 से multiply कर देंगे तो क्या होगा आप देखिए यह आपका 9 मेटर से multiply हो जागा तो 3 into 5 by 4 इतना केजी हो रहा है और यह तो common factor है नहीं तो simply हो गया 15 by 4 15 by 4 kg और इसको हम mix नमर में कर ले तो 4 3 जा 4 जा हो गया अपना 12 और मेरे पास बज़ जा रहा है 3 तो 3 haul 3 by 4 kg यह क्या हो गया इतना केख का वजन होगा 5 केख का वजन इतना हो गया ओके हम लोग लास्ट में एक सेंटेंज लिखेंगे Mr. रमेश बाइस 3 haul 3 by 4 kg of केख ओके इतना केख का इतना किलोग्राम केख रमेश खरिदता है चलिए हम बढ़ेंगा Question No.C में Question No.C में अपना दिया हुआ है Cost of 1 kg एपल इज तो cost of 1 kg एपल हमको दिया हुआ है कितना रुपीज 25 haul 1 by 2 और हम से क्या पुछा गया है What is the cost of 1 haul 1 by 2 kg एपल तो हम लोग नॉट करेंगे पहले जो दिया हुआ है प्राइस हमारा Cost of 1 kg एपल इस अब इसको हम Mixed नंबर में है इसको हम Convert कर लेते हैं किसमें इंप्रोपर में है 25 to 50 plus 1 यह हो गया मेरा 51 by 2 यहाँ पर हम रुपीज लगा देंगे और फिर Cost of पुछा गया Cost of 1 haul 1 by 2 kg एपल तो मल्टिप्लाइ कर देंगे रुपीज 51 by 2 इन्टू 1 haul 1 by 2 हम इसको फिर से solve कर लेंगे 51 by 2 अब यह Mixed नंबर में इसको इंप्रोपर कर लेते हैं 2 अब इसको मल्टिप्लाइ कर लेते हैं क्या हमको मिलेगा यह अपना होगा 51 into 3 by 4 और यह हो गया अपना 153 by 4 इतना रुपीज फिर हम इसको Mixed में कर लेंगे तो Mixed में करने के लिए हम लोग Divide कर लेंगे और Divide करने के बाद अपना Remender क्या आ गया है 1 तो हम लोग क्या लेखेंगे 38 haul 1 by 4 यह इतना रुपीज हो गया Cost तो यह हमारा Answer हो गया Solve कर लिए हम लोग Question अब लोग D बनाएंगे आए Question D में कहा गया है Mr. Gupta puts 3 haul 1 by 4 liters of petrol in his car मतलब अपने कार में Mr. Gupta कितना petrol डाल रहा है 3 haul 1 by 4 liters Okay If he uses 1 by 3 of it Means जितना petrol डाला उसका 1 by 3 क्या किया यूज कर लिया How many petrol How many liters of petrol did he use तो यह पूछा जा रहा है कि कितना petrol का यूज किया गया Mr. Gupta के द्वारा तो हम लोग क्या लिखेंगे पहले तो यह लिखेंगे कि कितना petrol को डाला गया कार में तो volume क्योंच किया है हम लोग चो कि petrol को हम लोग liter में measure कर रहे है और liter किसका unit है तो volume का unit है ओके liter से हम लोग volume के measure करते हैं तो volume of petrol in Mr. Gupta सकार 3 whole 1 by 4 liters हम लोग इसको convert कर लेते हैं चुकि यह अपना mix number में है तो 3, 4, 12 plus 1 13 by 4 liters ओके और इसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे volume of petrol used कितना petrol used हो गया यह आप देखिए यहाँ पे दिया हुआ है 1 by 3 of it तो हम लिखेंगे 1 by 3 of कितना petrol था उसके पास कार में तो 3 by 13 by 4 liters ओके यह हम लोग लिखेंगे volume of petrol used 1 by 3 of 13 by 4 liters ओके अब इसको लोग solve कर लेते हैं तो 1 by 3 और वोफ का मेंस हो रहा है multiplication ओके और 13 by 4 अब यहाँ पे simply हमको multiply करना होगा तो 13 into 1 यह हो गया 13 और 4 into 3 यह हो गया अपना 12 और यह इंप्रोफर फ्रैक्शन है कैसा फ्रैक्शन है इंप्रोफर तो इंप्रोफर फ्रैक्शन को लोग mix नमर में convert कर लेते हैं तो यहाँ पे हम convert करेंगे 12 वन जाज 12 और 1 बच जाएगा और यह अपना 12 इतना volume निकल गया इतना liters of petrol used आनि इतना petrol used हो गया तो लास्ट में एक sentence लिखेंगे Mr. Gupta uses 1 whole 1 by 12 liters of petrol और यह अपना answer हो गया ओके हम बढ़ाएंगे question number e में question number e कह रहा है Neha spends 3 by 5 hours in your day question number e कह कहता है Neha spends 3 by 5 hours a day in morning exercises means morning exercise में Neha 3 by 5 hours spends करती है ब्याक्तित करती है उतना समय दे रही है how many hours does she spend कितना समय वो spend करेगी in morning exercises in one week means एक week में कितना समय वो देगी morning exercise में अगर एक दिन में कितना समय दे रही है 3 by 5 hours तो one week में कितना देज होता है seven days तो seven से हम मल्टिपलाइज करेगी तो हम लोग क्या लेखेंगे पहले sentence देखे in morning exercises in morning exercises नेहा अस्पैंज three by five hours therefore in one week she spends वो कितना अस्पैंज करेगी तो three by five ये एक दिन का है तो इतना hours into seven तो seven से मल्टिपलाइ करेंगे तो नुमेटर से मल्टिपलाइ होगा तो three into seven by five इतना hours ये क्या आगया अपना ये हो गया twenty one by five hours इतना समय वो देगी one week में अब इसको हम क्या करेंगे ये मेरा improper fraction है न ओके improper fraction है तो हम इसको convert कर लेते है mix नमर में तो five से divide कर लें हम लोग तो five four is twenty और one remainder आएगा तो four whole one by five hours ये क्या होगे अपना answer और हम लिख सकते हैं नेहा आस्पेंज four whole one by five hours in morning exercises in one week ओके चलिए अब हम next question भी देख ले the thickness of mathematics book ओके mathematics की जो book है उसका thickness क्या है कितनी मोटाई है thickness means मोटाई कितना है one whole one by four centimeter ओके what will be the thickness of a file of sixteen such book इस तरह की sixteen books को अगर ले लिया जाए तो उसका क्या thickness होगा तो हम लोग simply लिखेंगे thickness of mathematics book one whole one by four centimeter और इसको हम लोग mix है तो इसको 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 multiply कर देंगे तो इतना centimeter आएगा अब यह देखिए five into sixteen divide by four और हम यहां देख रहेंगे four से divide हो रहा है four one जा four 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 जा sixteen तो क्या होगी आपना four five जा twenty centimeter meter ओके और one denominator में था denominator one second हम divide भी कर दे तो हमको twenty ही मिलेगा ओके तो यह अपना answer हो गया इस तरह से हम लोगों ने यहां पे question सारे question को solve कर लिया वक्सित 9 का so I hope this video will helpful for you so please like this video and share with others okay and do some comments और अगर मेरे चैनल पर मेरे बारे तो प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल राइकन को दबाईए ताकि आगे आने वोला प्रीजिस की जानकार आपको मिलती रहे thanks for watching have a glorious day ahead